हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका BITCOIN DUNIYA में। मैं संजय और दोस्तों wazirx के हैक होने के बाद से हम लोग बहुत ही दिनों से वेट कर रहे हैं कि कब विड्रॉ से रिलेटेड इनका कोई अपडेट आएगा और फाइनली 23 तारीख को विड्रॉ से रिलेटेड इनका अपडेट आ चुका है। इस न्यूज़ को मैंने आपसे अपने Twitter अकाउंट पर भी शेयर किया था, लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन ये है कि सर हमें समझ में नहीं आ रहा है कि ये जो विड्रॉ हो रहा है किन के लिए हो रहा है, क्या हमारा पूरा फंड विड्रॉ होगा कि कुछ फंड वहाँ पर रह जाएगा। विड्रॉ में इन्होंने जो दो फेज बताए हुए हैं, मतलब दो फेज में विड्रॉ करने वाले हैं, उसमें हम लोग को किस फेज में पैसा मिलेगा। इस तरह के और भी बहुत सारे क्वेश्चन थे, तो उनका ये कहना था कि एक इसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बनाए। तो आज की वीडियो इसी के ऊपर है। ये जो wazirx की तरफ से विड्रॉ का अपडेट आया है ये किन यूजर्स के लिए है, कितना फंड आप सभी का विड्रॉ होगा, सारा डिटेल आप सभी को इस वीडियो में मिलने वाला है। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं छोटे से डिस्क्लेमर के साथ।
तो सबसे पहले बात करेंगे कॉइन मार्केट कैप का। कॉइन मार्केट कैप चल रहा है 2.36 ट्रिलियन करीब। पिछले 24 घंटे के अंदर लगभग 3% करीब का आ, मार्केट कैप ऊपर गया है। और इसी वजह से आप देखेंगे बिटकॉइन प्राइस लगभग सिक्सटी फोर टू हंड्रेड करीब चल रहा है। पिछले 24 घंटे के अंदर 5% करीब का इंक्रीज हुआ और पिछले 7 दिनों के अंदर देखेंगे तो 8 से 9% करीब का बिटकॉइन 8 से 9% करीब का पिछले 7 दिनों के अंदर इंक्रीज हुआ है। तो इस वजह से जो आल्ट कॉइन है, खासतौर पर जो मिड कैप वाले हैं, उनमें आप देखेंगे तो लगभग 2 डिजिट में ये पंप हुए हैं। कुछ कॉइन 30% करीब का, कुछ कॉइन 50% करीब का। बिटकॉइन के चार्ट को देखेंगे तो अच्छी बात यहाँ पे देखने को ये मिल रही है कि इसका जो 200 डेज मूविंग एवरेज है बिटकॉइन इसके ऊपर गया है एक अच्छे वॉल्यूम के साथ, और इसके साथ साथ इसका जो 50 डेज मूविंग एवरेज है दोनों को ब्रेक करके अभी इसके ऊपर चला गया है। और मैंने आप सभी को पास्ट की वीडियो में कई बार बताया हुआ है कि बिटकॉइन को कम से कम इसका जो 200 डेज मूविंग एवरेज है इसके ऊपर रहना पड़ेगा, क्योंकि पास्ट में हम लोगों ने देखा है कि जब भी इसके नीचे जाता है तो बहुत ही ज़्यादा दिनों के लिए नीचे ही रह जाता है। इसके पहले आप देख सकते हैं 3 अगस्त को इसके नीचे गया था और फिर इसको ब्रेक करने की कोशिश किया 8 अगस्त को, लेकिन इसके ऊपर नहीं जा पाया। फिर यहाँ से इसको रिवर्सल मिला और फिर से बिटकॉइन लगभग 56 वाले जोन में आ गया था। तो अभी इसके ऊपर गया है, एक अच्छा वॉल्यूम भी आया हुआ है मार्केट में, तो हम उम्मीद करेंगे कि आने वाले दिनों में भी इसके ऊपर ही रहे बिटकॉइन। बाकी नेक्स्ट जो सपोर्ट है इसका लगभग 63 से लेकर 61 वाला जोन है, जो कि इसका 200 डेज मूविंग एवरेज है, और नीचे इसका जो है 50 डेज मूविंग एवरेज है। और इसके नीचे भी अगर आता है तो नेक्स्ट इसको सपोर्ट मिलेगा वही 57 58 वाले जोन में। बाकी रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें तो इसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो 66 के करीब का है, और जो सबसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है वो इसका 70,000 के करीब का जो जोन है। और आगे हम उम्मीद करेंगे कि इस वाले जोन में ये जाएगा, क्योंकि अगर आप परफॉर्मेंस देखेंगे बिटकॉइन का मंथली तो सितंबर मंथ में मैक्सिमम टाइम ये निगेटिव रहा है। तो हो सकता है कि इस बार आप सभी को बिटकॉइन पॉजिटिव जाते हुए दिखे, या तो एक स्टार्टिंग हो सकता है, क्योंकि अक्टूबर नवंबर दिसंबर मैक्सिमम टाइम बिटकॉइन के लिए और Crypto मार्केट के लिए एक पॉजिटिव रहा है, एक बहुत ज़्यादा बुलिश रहा है। और इसी समय आप देखेंगे अपना यूएस में जो है इलेक्शन भी है, उसका रिजल्ट अगर ट्रंप के फेवर में आता है तो Crypto के लिए बहुत ही ज़्यादा सही हो सकता है। इसको मैंने आप सभी को पास की वीडियो में कई बार रिपीट किया है। और सितंबर मंथ में सीजेड भी जेल से बाहर निकलने वाले हैं, और आप सभी देख ही रहे होंगे कि किस प्रकार से Binance इंडिया में अभी आ रहा है और पूरे फुल फोर्स के साथ आ रहा है, तो हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि कुछ पॉजिटिव न्यूज़ और भी सुनने को मिल सकती है उनके बाहर आने के बाद। तो ये आने वाले जो तीन चार महीने हैं ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। मैंने आप सभी को बार बार बोला कि अपने Crypto करेंसी को होल्ड करके रखे रखा करिए। और मैंने ये भी आप सभी को बताया हुआ है कि आप देखेंगे अभी जो मार्केट में पंप एंड डंप बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, ठीक है, और बिटकॉइन एक साइडवे में चल रहा है। तो जब साइडवे में कोई भी कॉइन चलता है तो एक तरह से उसकी एक्युमुलेशन होती है और इस समय हम लोग एक बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं शॉर्ट टर्म में। और तेरह दिन पहले मैंने आप सभी को इसी वजह से top five fastest recovery crypto currency की लिस्ट शेयर की थी और इन पांचों Crypto करेंसी में आप जाके देखेंगे तो मैक्सिमम जो कॉइन है वो 20-25 परसेंट करीब का ऊपर ही चल रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे सुई हो गया, टाओ हो गया, आईएनजे के बारे में बताया था। इन पांचों में से बस एक ही Crypto करेंसी है जो कि सोल है, जिस प्राइस में मैंने बताया था अभी उसी वाले जोन में चल रहा है। हम उम्मीद करेंगे कि आने वाले दिनों में इसमें भी एक अच्छा पंप देखने को मिलेगा। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए और इन Crypto करेंसी को अपने फेवरेट लिस्ट में रखिए, वॉच लिस्ट में डाल के रखिए। जैसे ही मार्केट नीचे जाता है इन Crypto करेंसी को बाई करिए और कुछ समय के लिए छोड़ दीजिए। जैसे ही मार्केट रिकवर होता है तो इसमें आप सभी को अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। बाकी आल्ट्स कॉइन की बात करें तो आप देखेंगे बिटकॉइन डोमिनेंस है ये इंक्रीज हो चुका है, अभी 57, 58 वाले जोन में चल रहा है। नेक्स्ट इसका जो रेजिस्टेंस है वो 58 वाला है, ठीक है। और इस वाले जोन में आज से ये लास्ट बार अप्रैल 2021 में गया था और उसके बाद इस वाले जोन में कभी नहीं गया है। और आप देखेंगे दो हज़ार इक्कीस वाला जो बुल मार्केट भी हम लोग को देखने को मिला था, जो बड़े लेवल पर बुल मार्केट देखने को मिला था, वो इसी समय देखने को मिला था। बिटकॉइन डोमिनेंस ऊपर गया था और नीचे जाना स्टार्ट हुआ था और हम लोग को आल्ट्स कॉइन में एक पंप देखने को मिला था। तो अगर बिटकॉइन डोमिनेंस यहाँ से थोड़ा सा ऊपर जाता है तो आल्ट्स कॉइन में थोड़ा सा नॉर्मल आप सभी को मूवमेंट दिखेगा, लेकिन जैसे ही यहाँ से नीचे जाना स्टार्ट होगा और फिफ्टी वाले जोन में आएगा उस समय आप देखेंगे आपके जो आल्ट्स कॉइन है वो सौ, सौ परसेंट, दो सौ, तीन सौ परसेंट करीब का एक एक दो दो दिन के अंदर ही पंप होते हुए दिखेंगे। बाकी हम लोग बात कर लेते हैं Wazirx की तरफ से क्या अपडेट निकल गया है। ये तेईस अगस्त को इनके द्वारा ये अपडेट आया है, जो भी आप सभी के वहाँ पे फंड पड़े हुए थे उससे रिलेटेड, विड्रॉ से रिलेटेड। तो पहले तो आप सभी को बता दूं, आपका अगर फंड पड़ा हुआ है Crypto करेंसी में, मतलब कि आप Wazirx Exchange पे यूएसडीटी होल्ड करते होंगे, कुछ कॉइन बाई करके रखेंगे उसको होल्ड करते होंगे, और कुछ फंड आप सभी का आईएनआर में पड़ा होता होगा, ठीक है। तो आपका जो Crypto करेंसी में बैलेंस पड़ा हुआ है, चाहे यूएसडीटी हो गया, स्टेबल कॉइन हो गया, चाहे बिटकॉइन हो गया, इथेरियम हो गया, सोल कॉइन हो गया, ये सारे जो Crypto करेंसी पड़े हुए हैं, ये जो विड्रॉ अपडेट आया है उनके लिए नहीं आया, मतलब कि वो फंड आपका विड्रॉ नहीं होने वाला है। केवल आपका जो आईएनआर में बैलेंस पड़ा हुआ है, ये जो आईएनआर बैलेंस है उस बैलेंस से रिलेटेड ही यहाँ पे अपडेट आया, उसी फंड को आप यहाँ पे विड्रॉ कर सकते हैं। अभी आपका Crypto करेंसी बैलेंस विड्रॉ नहीं होगा। अब ये जो आपके पास आईएनआर बैलेंस पड़े हुए थे Wazirx पे, ये जो विड्रॉ होना स्टार्ट होगा वो 26 अगस्त 2024 से स्टार्ट होगा। और नीचे आएंगे तो आप सबको यहाँ पे जानकारी मिलेगा कि इनका जो जामिया लैब के साथ लीगल डिस्प्यूट चल रहा है उसकी वजह से ये जो आईएनआर बैलेंस होगा उसमें भी केवल आप सभी को 66% के करीब का ही विड्रॉ मिलेगा। 34% जो बच रहा है वो विड्रॉ नहीं होगा। और ये जो 66% आप जो विड्रॉ करने के लिए लगाएंगे वो भी दो फेज में होगा। पहला तो 26 अगस्त से लेके 8 सितंबर के बीच में होगा और सेकेंड जो होगा वो 9 सितंबर से लेके 22 सितंबर के बीच में होगा। तो आप लोग देख लीजिए, पहले तो आपका Crypto करेंसी बैलेंस विड्रॉ नहीं होगा, केवल आईएनआर बैलेंस विड्रॉ होगा। सेकेंड ये आईएनआर बैलेंस भी जो विड्रॉ होगा वो पूरा 100% नहीं होगा, केवल 66% होगा। और जो 66% विड्रॉ होगा वो भी दो फेज में होगा, एक बार में आपका पैसा विड्रॉ नहीं होगा। और एक चीज़ आप सभी को बता दूं कि 18 जुलाई को जो आपका आईएनआर बैलेंस था उसी के हिसाब से आपका विड्रॉ होगा, ये जो 66% है। तो आप लोग देख लीजिएगा 18 जुलाई को आपके पास आईएनआर बैलेंस कितना था और उसका आप 66% निकाल लीजिएगा, वो आप सभी को विड्रॉ मिलने वाला। इसे आप सभी को और भी आसान तरीके से समझा देता हूँ। जैसे कि आपका Wazirx Exchange पे टोटल अमाउंट पड़ा हुआ है 2 लाख के करीब का, इसमें से आईएनआर अमाउंट 1 लाख के करीब का है और जो Crypto अमाउंट है वो 1 लाख के करीब का है। तो आपका जो Crypto अमाउंट है वो विड्रॉ नहीं होगा, केवल आपका जो आईएनआर अमाउंट है जो 1 लाख रुपए है वही विड्रॉ आप कर पाएंगे। अब आपका जो आईएनआर अमाउंट 1 लाख पड़ा हुआ था उसमें कितना आप सभी को विड्रॉ मिलेगा, तो केवल उसका 66% मतलब कि 66,000 आपका, अ, विड्रॉ कर पाएंगे। और ये जो 66,000 है 26 अगस्त से लेके 28 सितंबर के बीच में 33,000 करीब का मिलेगा और न-, 9 सितंबर से लेके, अ, 22 सितंबर के बीच में आप सभी का 33,000 मिलेगा। अब यहाँ पे नोटिस करने वाली बात यह है दोस्तों कि ये जो लास्ट विड्रॉ होगा वो 22 सितंबर को होगा। देखा जाए तो आज से एक महीने बाद, और हैक हुए लगभग एक महीना हो चुका, मतलब कि इनको विड्रॉ करने में 2 महीने लग जा रहे हैं। और इसके अलावा केवल आईएनआर बैलेंस का 66% ही ये विड्रॉ करने दे रहे हैं, बाकी जो 34% है उसका कुछ नहीं पता है। जो Crypto होल्डिंग करके रखे हुए हैं, जो Crypto होल्डर हैं इस एक्सचेंज पे, उनका फंड कब तक विड्रॉ होगा इसका भी कोई भी क्लियरिफिकेशन इनके द्वारा नहीं दिया गया है। अगर केवल 66% आईएनआर जो बैलेंस है उसको विड्रॉ करने में ये इतना दिन लगा रहे हैं, तो बाकी जो फंड है उसको विड्रॉ करने में तो नवंबर दिसंबर से भी ज़्यादा दिन लग सकता है। और यहाँ तक कि हम तो ये भी नहीं कह सकते कि वो विड्रॉ मिल पाएगा कि नहीं मिल पाएगा यूजर्स को। और हमें जहाँ तक लगता है कि मैक्सिमम लोग की जो होल्डिंग है वो Crypto में ही होगी, बहुत ही कम लोग आईएनआर में बैलेंस रखते होंगे, या तो बैंक में वो लोग विड्रॉ कर लेते हैं या तो किसी कॉइन को वो लोग बाई करके ही रखते हैं। आईएनआर बैलेंस बहुत ही कम देखने को मिलता है क्योंकि मार्केट अभी बहुत ज़्यादा डाउन आया था, तो मैक्सिमम लोग उस आईएनआर को यूज किए होंगे, Crypto करेंसी को बाई किए होंगे। तो देखा जाए तो ये अपडेट बहुत सारे लोगों के लिए कोई मतलब ही नहीं रखता है। यहाँ पे इन्होंने जो अपडेट दिया है बहुत सारे रीजन्स इन्होंने बताए हुए हैं, लेकिन हमें उससे मतलब नहीं है, हमें अपने फंड से मतलब है। और अपने फंड को वापस करने का अभी प्रेजेंट टाइम एक ही तरीका है कि इनकी टीम से बात किया जाए, इनकी टीम को और भी ज़्यादा प्रेशर दिया जाए कि ये जल्द से जल्द पूरा फंड जितना भी फंसा हुआ है यूजर्स का उसको विड्रॉ किया जाए इनके द्वारा। और इसी वजह से मैं आप सभी को बार बार कह रहा हूँ कि आप लोग Twitter पे आइए। अभी जो मैंने लास्ट ट्वीट किया था बाईस अगस्त को, आप सभी का बहुत ही बढ़िया रिस्पॉन्स रहा है। इसी प्रकार से आप लोग रिस्पॉन्स करिए। बाकी जितने भी इन्फ्लुएंसर है वो भी लोग कोशिश कर रहे हैं कि इनके द्वारा जो यूजर्स का फंड फंसा हुआ है वो वापस किया जाए।
तो ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों वीडियो में Wazirx Exchange से रिलेटेड आगे जो भी अपडेट रहेगा मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा। बाकी आप सभी Telegram और Twitter अकाउंट को ज्वाइन करके रखिए, क्योंकि न्यूज़ अपडेट जो भी आ रहा है इन दोनों प्लेटफॉर्म पे तुरंत दिया जा रहा है। बाकी इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।